नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका वन इंडिया देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पवन तिवारी। IPL 2022 का आगाज हो चुका है। आज दूसरे दिन दो मुकाबले खेले जाएंगे। पहला मुकाबला दिल्ली और मुंबई के बीच में होगा तो दूसरा मुकाबला पंजाब किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच में होगा। दोनों टीमें अब तक एक बार भी आईपीएल का खिताब नहीं जीत पाई हैं, तो इस बार दोनों टीमें अपने आप की दावेदारी पेश कर रही हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि दोनों टीमों के बीच में मैच डीवाई पाटिल स्टेडियम मुंबई में खेला जाएगा और दोनों टीमों की कप्तानी नए कप्तानों के हाथों में है। मयंक अग्रवाल पंजाब टीम की कप्तानी करते हुए नजर आएंगे, तो वहीं फाफ डु प्लेसिस बेंगलोर की टीम की कप्तानी करते हुए नजर आएंगे, जो पहले चेन्नई की टीम में येलो आर्मी में खेला करते थे। इसके अलावा आपको बता दें कि पंजाब ने मयंक अग्रवाल, अर्शदीप सिंह को रिटेन किया। इसके अलावा टीम में कई बड़े चेहरे, कई बड़े नाम हैं, जिनमें शिखर धवन, कगिसो रबाडा, जोनी बेस्टो, इसके अलावा टीम में शाहरुख खान, लियाम लिविंगस्टन, संदीप शर्मा जैसे खिलाड़ी हैं। इसके अलावा बात करें बेंगलोर टीम की, तो बेंगलोर टीम ने विराट कोहली, ग्लेन मैक्सवेल, मोहम्मद सिराज को रिटेन किया, तो वहीं ऑक्शन में टीम ने Faf du Plessis, Harshal Patel, Dinesh Karthik, Shahbaz Ahmed, Josh Hazlewood जैसे खिलाड़ियों को शामिल किया। तो दोनों टीमें मजबूत हैं और दोनों टीमें अपने आप की दावेदारी पेश कर रही हैं कि किस तरीके से जीत के साथ IPL 2022 का आगाज़ किया जा सके। आपको बता दें कि पंजाब की टीम में राहुल चहर भी हैं, जो मुंबई की टीम से खेला करते थे, तो स्पिन गेंदबाजी भी मजबूत है। इसके अलावा ऋषि धवन भी आईपीएल में वापसी कर रहे हैं, तो वो भी प्लेइंग इलेवन में नजर आ सकते हैं। बेंगलोर टीम की बात करें तो बेंगलोर टीम में दिनेश कार्तिक जैसे विकेट कीपर, वानिंदु हसरंगा जैसे गेंदबाज भी टीम को मजबूती देंगे, क्योंकि टीम में कई बड़े चेहरे पहले मैच में एब्सेंट रह सकते हैं, जिसमें ग्लेन मैक्सवेल बड़ा नाम है। आपको बता दें कि कगिसो रबाडा भी पहले मैच में एब्सेंट रहेंगे, क्योंकि वो भी सीरीज़ खेल कर आए हैं और क्वारंटाइन है। तो दोनों टीमें आईपीएल में अपना आगाज़ करने उतरेंगी, लेकिन दोनों टीमों के आंकड़ों की बता दें तो दोनों टीमें अब तक 28 मैच खेल चुकी हैं, जिसमें 15 मैच पंजाब ने जीते हैं तो 13 बेंगलोर की टीम ने। तो यानी दोनों टीमों के बीच में कड़ी टक्कर होती है। तो अब कौन जीतेगा ये मैच, वो तो देखने वाली बात होगी। आप बने रहिए हमारे चैनल के साथ, देखते रहिए वन इंडिया। नमस्कार।